आप अपनी लाइफ में बहुत अधिक अच्छा ग्रोथ करेंगे, ये आप लिख कर ले लीजिए। अगर नमस्कार दोस्तों, मैं seemademan मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हम चर्चा कर रहे थे कि धन भाव आपके जीवन में कौन से हाउस से कनेक्शन करे तो आप अपने जीवन में यदि उस हाउस से कनेक्ट होते हैं तो आपके इनकम सोर्स बढ़ते हैं 110%। पिछले वीडियोस में मैंने 1 से 9 हाउसेस के बारे में चर्चा कर चुकी हूँ। यदि अभी तक आपने वह वीडियो नहीं देखे हैं तो उन्हें आप ज़रूर देखिए। आज हम बात करेंगे कि आपके धन भाव का मालिक यदि टेंथ भाव से कनेक्शन करता है, बहुत खूबसूरत कॉम्बिनेशन ये माना जाता है क्योंकि टेंथ हाउस हम भली बातें जानते हैं हमारे कर्म स्थान होता है, क्योंकि जो हमारी जन्म कुंडली होती है उसमें 10वें हाउस को बहुत अधिक महत्वता दी गई है। यह हमारे स्टेटस का भी होता है। इसलिए धन भाव का मालिक यदि आपके टेंथ भाव में स्थित है तो ऐसा आप क्या करें ताकि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं हो। हर कोई जातक का यही सपना होता है कि वह अपनी लाइफ में बहुत अधिक अमीर बने, बहुत अधिक धन उसके पास हो, प्रचुर मात्रा में उसके पास धन हो, लेकिन यह सपना हर किसी का संभव नहीं हो पाता है। प्रयास तो सभी करते हैं, मैं इस चीज़ को मानती हूँ, मेहनत करने में कोई कमी नहीं रखते, लेकिन मेहनत हम विपरीत दिशा में करते हैं। अर्थात जो जन्म कुंडली हमारी बोल रही है कि आपको यहाँ प्रयास करना है, आपने वहाँ प्रयास करा तो आपको कंफर्ट जोन में आपके इनकम होती है। लेकिन यदि हम विपरीत दिशा में प्रयास करते हैं, विपरीत करियर हमने सेट कर लिया, तो फिर हमको बहुत अधिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है, हमारी इनकम भी बहुत अधिक कम होती है, लाइफ में स्ट्रगल बहुत अधिक हो जाता है। इसलिए आपकी जो जन्म कुंडली बोल रही है, यदि आप उस दिशा की तरफ चलेंगे तो आपको इजी गोइंग में आपको हर चीज़ की प्राप्ति होगी। कम मेहनत में आप अधिक सफलता प्राप्त अपने जीवन में कर पाएंगे। दोस्तों, आपको वीडियो के एंड में उपाय भी बताऊंगी कि ऐसा कौन सा अचूक उपाय आप करें ताकि आप अपने जीवन में कभी भी धन की कमी महसूस नहीं कर पाए। दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, धन भाव का स्वामी यदि टेंथ भाव में स्थित है, यह बहुत अधिक अच्छा कॉम्बिनेशन है। यदि आपकी कुंडली में स्थित है तो आप अपनी लाइफ में बहुत अधिक अच्छा ग्रोथ करेंगे, यह आप लिख कर ले लीजिए अगर आपने सही से उसको यूज़ करा तो। क्या क्या चीज़ें हैं मैं हम बताते हैं आपको। धन भाव का स्वामी यदि टेंथ भाव में है तो आप अपने कर्म के माध्यम से कोई भी business करें, आपकी कुंडली में जो भी रिकमेंड हो रहा है, जितना अधिक आप मेहनत करेंगे, जितना अधिक आप प्रयास करेंगे, उतना अधिक आप ग्रो अप करेंगे। तो आप अपने व्यापार के रूप में अपने जीवन में काम करें, अर्थात सर्विस नहीं करना आपको, व्यापार करना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखें।
अब ये कुंडली बनी है व्यापार के लिए पूरी टोटली। यदि बुध अच्छा है, टेंथ भाव का स्वामी अच्छा है, धन भाव आपका यहाँ जुड़ गया है, तो लाइफ में आपको सक्सेस होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। ये बहुत अच्छी अच्छा कॉम्बिनेशन है। शुक्र देवता यहाँ बनते हैं आपकी लग्न के, मेष लग्न की कुंडली के हिसाब से, अलग अलग लग्न कुंडलियों के हिसाब से अलग अलग ग्रह स्वामी बन सकते हैं। तो सिंपल सा है, आपको अपना व्यापार करना है जो कुंडली में रिकमेंड होता है, उस व्यापार के प्रति आप जितनी मेहनत करेंगे उतना धन आपके लिए आता रहेगा। वह आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा कॉम्बिनेशन है। यह कैश के लिए भी अच्छा है, आपके बैंकिंग यानी कि सेविंग्स भी आपकी अच्छी रहेगी और लाइफ में आपका स्टेटस भी अच्छा रहेगा, क्योंकि यह टेंथ भाव हमारे स्टेटस को भी प्रदर्शित करता है। तो व्यापार के माध्यम से भी हम हमारे जीवन में नाम कमाते हैं या फिर हम हमारे परिवार के माध्यम से नाम कमाते हैं। तो व्यापार के माध्यम से आप अपने जीवन में बहुत अधिक अच्छा ग्रो अप करेंगे। उपाय के रूप में यदि बात करें तो सबसे बड़ा उपाय इसका आप सोच सोच नहीं सकते, अपनी सास से आप संबंध अच्छे रखें। पत्नी की, लेडीज़ की कुंडली है तो अपनी सास से संबंध अच्छे रखें। ये भाव सुनते ही सबको एक मन में दुविधा हो जाती है, क्योंकि हमेशा यह रिश्ता बहुत कम लोगों में दिखता है कि अच्छा है, सुखद है, लेकिन आपको अपने प्रति कोई घृणा का भाव नहीं रखना है। इस चीज़ को मानिए, भले ही आपकी सास आपसे कितना ही रूठी हुई है, लेकिन आपको उनको मनाना है, आपको उनको पर बिलीव करना है, आपको अपनी तरफ से पहल करना है। तो सास से रिश्ता अच्छा रखेंगे तो आपका धन अच्छा बना रहेगा। इसी प्रकार से जेंट्स की कुंडली है तो आप भी अपने सास से अच्छा रिश्ता रखें। पिता से भी अच्छा सहयोग करेंगे तो भी आपके लाइफ के लिए अच्छा रहेगा। यानी कि पिता और सास का सहयोग आप अपनी लाइफ में ज़रूर लेते रहें तो आपकी लाइफ में धन के आगमन के अच्छे स्रोत खुलेंगे दोस्तों। और पिता के सहयोग से भी आप काम कर सकते हैं यदि भाग्य भाव का स्वामी भी यहाँ पर युति हो गया तो। बहुत सी कंडीशन होती है, कई बार एक से अधिक चीज़ें हम कर सकते हैं, लेकिन अगर ये स्थिति है तो यह तो करना ज़रूरी है, उस चीज़ को आप स्किप नहीं कर सकते। अन्य ग्रह यदि युति कर रहे हैं तो वह चीज़ आप कर सकते हैं। I hope आपको ये जानकारी बहुत अधिक पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़रूर आप लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें और हम नेक्स्ट वीडियो में इलेवेंथ हाउस के ऊपर चर्चा करेंगे, तो बने रहे मेरे इस चैनल पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.